Welcome friends, स्वागत है आपका अपने चैनल Indian Kanoon In Hindi में। तो आज की वीडियो में हम बात करेंगे कि पत्नी और उसके मायके वालों पर पति कौन-कौन से केस कर सकता है। अगर पत्नी या फिर पत्नी के मायके वाले पति के साथ गलत करते हैं और पति अपनी पत्नी और उसके मायके वालों को जेल भिजवाना चाहता है तो वो आईपीसी की इन दस धाराओं के तहत केस कर सकता है। हमारी पहली धारा है आईपीसी की सेक्शन तीन सौ तेईस। इसका मतलब ये होता है कि हल्की फुल्की मारपीट या फिर हाथापाई हो जाना। यहाँ पर आपकी पत्नी या फिर पत्नी के मायके वाले आपके साथ मारपीट या फिर हाथापाई करते हैं। अगर आपके पास इसके गवाह या फिर एविडेंस है तो आप इन पर कार्रवाई करवा सकते हैं। हमारी दूसरी धारा है आईपीसी की सेक्शन तीन सौ चौबीस। इसका मतलब ये होता है कि कोई व्यक्ति किसी के साथ धारदार हथियार से मारपीट करता है और जिसके साथ मारपीट हुई है वो जख्मी हो जाता है। जैसे कि फॉर एग्जांपल, पत्नी या पत्नी के मायके वाले पति पर धारदार हथियार से वार करते हैं तो उन पर आईपीसी की सेक्शन तीन सौ चौबीस के तहत मुकदमा दर्ज होगा। हमारी अगली धारा है आईपीसी की सेक्शन तीन सौ अस्सी। इसका मतलब ये होता है कि अगर कोई आपके घर में आपकी गैर मौजूदगी में कोई सामान चोरी कर ले जाता है और बाद में आपको पता लगता है तो आप आईपीसी की सेक्शन तीन सौ अस्सी के तहत मुकदमा दर्ज करवा सकते हैं। जैसे कि फॉर एग्जांपल, पति घर पर नहीं है और ऐसे में पत्नी और उसके मायके वाले पति की कोई चीज़ चोरी कर लेते हैं तो पति आईपीसी की इस धारा के तहत मुकदमा दर्ज करवा सकता है। हमारी अगली धारा है आईपीसी की सेक्शन तीन सौ चौरासी। अगर कोई डरा धमकाकर पैसे की वसूली करना चाहता है, जैसे कि फॉर एग्जांपल पत्नी के मायके वाले अगर पति को डराते धमकाते हैं कि हम तेरे साथ ऐसा कर देंगे, तो पति इस धारा के तहत उन पर कार्रवाई करवा सकता है। हमारी अगली धारा है आईपीसी की सेक्शन तीन सौ नवासी। अगर कोई आपको झूठे केस में फंसाने की धमकी दे, इस तरह की धमकी दे कि हम आपको इस केस में फंसा देंगे और आपकी ज़िंदगी बर्बाद कर देंगे, पत्नी या पत्नी के मायके वाले आपको ऐसी धमकी देते हैं तो आप उनके विरुद्ध भी कार्रवाई करवा सकते हैं। हमारी अगली धारा है आईपीसी की सेक्शन चार सौ छह। इसका मतलब ये होता है ब्रीच ऑफ ट्रस्ट। जैसे कि आप अपनी पत्नी को कुछ चीज़ जैसे कि ज्वेलरी वगैरह रखने को देते हैं विश्वास के आधार पर, और आपके मांगने पर आपकी पत्नी आपको नहीं देती, तो आप अपनी पत्नी पर आईपीसी की सेक्शन चार सौ छह के तहत केस करवा सकते हैं। हमारी अगली धारा है आईपीसी की सेक्शन चार सौ निन्यानवे और पाँच सौ। इसका मतलब ये होता है मानहानि। पत्नी या पत्नी के मायके वाले आपकी इमेज डाउन करने की कोशिश करते हैं, कुल मिलाकर वो आपको बदनाम करने की कोशिश करते हैं और आपके पास इसके गवाह या फिर एविडेंस हैं तो आप आईपीसी की सेक्शन चार सौ निन्यानवे का मुकदमा भी कर सकते हैं।
हमारी अगली धारा है I P C की सेक्शन पाँच सौ चार। इसका मतलब ये है कि पत्नी या पत्नी के मायके वाले आपको गाली गलौज करते हैं तो आप एविडेंस के आधार पर ये मुकदमा भी कर सकते हैं। हमारी अगली धारा है I P C की सेक्शन पाँच सौ छह। इसका मतलब ये है कि अगर आपको गंभीर तरह से धमकी दे रहे हैं, जैसे कि आपको जान से मारने की धमकी दे रहे हैं, तो आप अपनी पत्नी या पत्नी के मायके वालों पर इस तरह की सेक्शन लगवाकर आप केस कर सकते हैं। वो जिस तरह का अपराध करेंगे वैसे वैसे आप उनके ऊपर धाराएं लगवा सकते हैं, पर इसके लिए आपके पास सबूत होने चाहिए और सबूतों के आधार पर आप अपनी पत्नी और उसके मायके वालों को जेल भी भिजवा सकते हैं। तो I hope दोस्तों इस वीडियो में दी गई जानकारी आपको पसंद आई होगी। तो ऐसे ही कानून से संबंधित जानकारियां पाने के लिए आप मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। वीडियो में लास्ट तक जुड़े रहने के लिए आप सभी लोगों का धन्यवाद।